गुड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learning hub में। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग कंप्लीट करेंगे झारखंड के साहित्य। और झारखंड के साहित्य इतना बड़ा है कि इसे एक बार करना कंप्लीट किसी के बस की बात नहीं है। तो आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है संथाली साहित्य के बारे में। और ज्यादातर मैंने नोटिस किया है कि संथाली साहित्य से बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कम से कम संथाली साहित्य करके भी जाते हैं तो मुझे लगता है एक दो क्वेश्चन तो यहीं से पूछ लिया जाएगा। तो चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं संथाली साहित्य, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं, जैसा कि मैं थोड़ा सा इसको ब्रीफ करता हूं। संथाली साहित्य के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों आज हम लोग। झारखंड का संथाली साहित्य अत्यंत समृद्ध है। इस साहित्य में जंगली पशुओं को पात्र में प्रस्तुत करते हुए अधिकांश कहानियों की रचना की गई है। इस भाषा का संबंध ऑस्ट्रिक या आग्नेय भाषा परिवार से है, समझे। अभी तक कुछ ऐसा खास नहीं है जो आपको जानना जरूरी है। बस ये इंपॉर्टेंट है कि कभी कभी ये पूछ लिया जाता है कि संथाली साहित्य में जो है ये जो जंगली पशुओं का जो पात्र है ना, इस तरह का प्रश्न पूछते हैं कि कौन सा पात्र ज्यादातर रहता है। तो ये याद रखिएगा कि संथाली साहित्य में ज्यादातर जो जंगली पशुओं को प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। और इसकी भाषा ऑस्ट्रिक है, ये तो पता ही है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है, संथाली भाषा पर प्रथम पुस्तक का प्रकाशन 1852 ईस्वी में an introduction to the Santhal language, ये आपको याद रखना है, के नाम से किया गया था। और ये किया गया था जे फिलिप्स के द्वारा, जर्मिया फिलिप्स के द्वारा, ठीक है। तो आपको ये जो है याद रखना है, ये पहला वाला जो रेड कलर में जो करूंगा वो आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं। उसके बाद फिर ये भी याद ही रखना है आपको, a grammar of the Santhali language, ये जो है L.O. Scraps root, ठीक है। 1873 में L.O. Scraps root द्वारा संथाली भाषा का प्रथम व्याकरण। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि संथाली भाषा का प्रथम व्याकरण किसने लिखा, कब लिखा और क्या नाम है, तो आपको बताना है संथाली भाषा का प्रथम व्याकरण L.O. Scraps root ने लिखा, जिसका नाम है a grammar of the Santhali language, और यह 1873 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न है, 1899 ईस्वी में कैंपवेल ने Santhali English and English Santhali शब्दकोश यानी डिक्शनरी का प्रकाशन किया था। तो ये तीसरा पुस्तक है जो आपको याद रखना है। पहला an introduction to the Santhali language जो कि 1852 में जर्मिया फिलिप्स के द्वारा लिखा गया। दूसरा संथाली भाषा का प्रथम व्याकरण a grammar of the Santhali language 1873 by L.O. Skrefsrud। तीसरा 1899 में प्रकाशित कैंपवेल द्वारा Santhali English and English Santhali शब्दकोश का प्रकाशन। ये तीन तो फैक्ट याद रखने ही रखने, इसके अलावा बहुत सारे और फैक्ट है तो उसको दूसरे कलर से हम लोग करते हैं, ठीक है, इसको इस कलर से करते हैं। 1936 ईस्वी में पॉल जुझार सोरेन की मौलिक कविताओं का संग्रह ओनांडहे बाहा डलवाक का प्रकाशन किया गया। इसको याद कर लीजिए, रट लीजिए, कैसे रटना है वो आप जानिए। ओनांडहे बाहा डालवाक ये मौलिक कविताओं का संग्रह है, 1936 में प्रकाशन किया गया पॉल जुझार सोरेन के द्वारा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला जो प्रश्न है वो इंपॉर्टेंट है। संथाली का प्रथम उपन्यास हाड़ाम वाक आतो यानी हाड़मा का गांव 1946 में रोमन लिपि में प्रकाशित किया गया। इसके उपन्यासकार हैं आर कार्टेरियस, ठीक है, आर कार्टेरियस। तो ये आप जरूर इसको याद रखिएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, इसको इरेज करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग। संथाली भाषा का प्रथम उपन्यास हाड़ाम वाक आतो यानी हाड़मा का गांव 1946 में रोमन लिपि में प्रकाशित। इसके उपन्यासकार आर कार्टेरियस, ठीक है, कार्टेरियस। संथाली का दूसरा उपन्यास जो है मुहिला चेचेत दाई, मुहिला चेचेत दाई, इसका मतलब है अध्यापिका महिला, जिसके उपन्यासकार है ननकू सोरेन। ठीक है, इसको मैं अलग से करता हूं। ये दूसरा उपन्यास है और दोस्तों ये जो है प्रथम उपन्यास है, इसको याद रखिएगा, प्रथम उपन्यास और ये दूसरा उपन्यास है। ठीक है, संथाली का दूसरा उपन्यास। ओके, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देवनागरी लिपि में संथाली का प्रथम काव्य संग्रह कुकुमु स्वप्न बाल किशोर साहू द्वारा लिखा गया, तो इसको भी याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, संथाली भाषा का प्रथम साहित्यिक नाटक रघुनाथ मुर्मू द्वारा लिखित विदु चांदन है। संथाली भाषा का प्रथम साहित्यिक नाटक जो है रघुनाथ मुर्मू द्वारा लिखित विदु चांदन है। इसका पहली बार 1942 में उड़िया लिपि में प्रकाशन किया गया। ओके, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग।
संथाली भाषा का प्रथम समाचार पत्र होड़ संवाद था, जिसका संपादन 1947 ईस्वी में डोमन साहू समीर द्वारा किया गया। ठीक है दोस्तों, तो ये भी स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए। संथाली भाषा का प्रथम समाचार पत्र होड़ संवाद था, जिसका संपादन 1947 ईस्वी में डोमन साहू समीर द्वारा किया गया। देखिए जितने भी ज्यादातर प्रश्न है ना संथाली से ही पूछा जाता है, इसलिए पहले संथाली ये वीडियो मैं बना रहा हूं, इस वीडियो को क्या कीजिए ना 3-4 बार सुनिएगा तो आपको याद हो जाएगा। 1951 में डोमन साहू समीर द्वारा संथाली प्रवेशिका तथा केवल सोरेन द्वारा हिंदी संथाली कोश का प्रकाशन किया गया। दोनों ही पुस्तकें देवनागरी लिपि में थी। 1953 ईस्वी में शारदा प्रसाद किस्कू द्वारा देवनागरी लिपि में 41 कविताओं का संग्रह भुरका इम्पिल का प्रकाशन किया गया। इसे भी याद रखिएगा। 1953 ईस्वी में डोमन साहू समीर की पुस्तक दिसोम बाबा यानी राष्ट्रपति का प्रकाशन किया गया। इसमें देवनागरी लिपि में छंद के रूप में संथाली लोकगीत है। ओके, मोगला सोरेन को संथाली नाटक राही रावण काना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये क्वेश्चन पूछा भी गया है और आपको याद भी रखना है। मोगला सोरेन को संथाली नाटक राही रावण काना के लिए, मोगला सोरेन व्यक्ति का नाम है, उनकी संथाली नाटक का नाम है राही रावण काना। राही रावण काना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। ठीक है, और अंत में जो बहुत ही आसान प्रश्न है वो आप सभी को पता है, पंडित रघुनाथ मुर्मू ने सन 1941 में संथाली भाषा के लिए ओलचिकी लिपि की खोज की थी। तो ये दोस्तों मैंने आपको आज पढ़ाया संथाली साहित्य से जितने भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, उन सारे प्रश्नों को मैंने बताया। एक दो बार ये लेक्चर को सुनिए, कभी मॉर्निंग में, शाम को, या जब भी आपको जी करे सुनेंगे इसे लगा के वीडियो को, तो आशा है कि आपको ये याद हो जाए। ठीक है, एक दो बार देखेंगे और उसके बाद क्वेश्चन बनाएंगे तो आपको ये भली भांति पूरी तरह से याद हो जाएगा। तो आज हमने संथाली साहित्य पढ़ा, कल हम लोग कोशिश करेंगे संथाली साहित्य के बाद मुंडारी साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद क्वेश्चन भी बनाएंगे, चिंता करने वाली बात नहीं है। ठीक है दोस्तों, thank you. Video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा।